करते हैं आपकी worksheet नंबर 18। तो पहले आप लोग इसे अच्छे से लेबल कर लेंगे। सेवन्थ क्लास की डेट, अपना नाम, अपने टीचर का नाम, क्लास आप लोग लिख लेंगे। इसके अलावा आज हम लोग एयर के बारे में पढ़ेंगे, वेदर एंड क्लाइमेट यानी कि मौसम और जलवायु, इन दोनों में डिफरेंस को जानेंगे पहले। तो देखिए, मौसम में और जलवायु में काफ़ी लंबा चौड़ा डिफरेंस होता है। मौसम हर वक्त बदला जा बदलता है, जैसे अभी धूप है अभी बारिश हो जाए, ठीक, लेकिन जो आपकी जलवायु है वो लंबे समय तक एक जैसी ही रहती है। हम्म, इसके अलावा लिखा है ये एनी मोमेंट यानी हर लम्हा ये चेंज हो सकता है, जबकि इसको चेंज होने में कम से कम 25 चा-, साल चाहिए होते हैं। Climate is what you accept over a long time, approx 25 years और मोर, यानी 25 या 25 साल से ज़्यादा में एक बार चेंज होता है। Weather change thin in a short time, यानी कि बहुत छोटे छोटे समय में भी चेंज हो सकता है, लेकिन इसको चेंज होने के लिए बहुत लंबा समय चाहिए होता है, ठीक है। अब एग्जाम्पल के तौर पे बोल रहे हैं कि अभी धूप है और अभी बारिश हो जाए, ये आपका होता है मौसम, ठीक। लेकिन यहाँ पे जैसे अब हाँ, इसका कोई एग्जाम्पल इन्होंने नहीं दिया है, लेकिन यहाँ पे आपका ये क्वेश्चन ज़रूर पेपर में आता है कि हिंदुस्तान की जो जलवायु है वो कैसी है, तो आपका इसका आंसर लिखना होता है कि वो मानसून टाइप की है, ठीक। तो आप इसे कर सकते हैं आसानी से। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी आपकी एक्टिविटी दी गई है, इसको देखते हैं कि यहाँ पे पहली एक्टिविटी दी गई है, how do you come to know about the temperature, यानी आप अपने शहर का जहां आप लोग रह रहे हैं, weather forecast for your, uh, city, यानी जिस शहर में आप रहते हैं वहाँ का आप टेम्परेचर या वेदर के क्या मौसम है, क्या जलवायु, कैसे पता करते हैं। How it does help you, और ये आपको जब पहले से पता चल जाता है तो ये आपकी किस तरह से मदद करता है। चलिए इसका आंसर हम लोग देखते हैं। इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे, we get the temperature of the our city is information given by the meteorological department, यानी कि जो वायुमंडल वाले आपके जो होते हैं, जलवायु वाले, वो आपको पहले ही बताते हैं, यहीं से ही हमें पता चलता है ना। और इससे फ़ायदा ये रहता है कि हम आगे आने वाले जो परेशानियां हैं, फॉर एग्जांपल उन्होंने बता दिया आज बारिश होगी तो हम अम्ब्रेला लेके जा सकते हैं ना, आगे के लिए हम तैयार रह सकते हैं। तो इस तरह से आप इस आंसर को लिख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ आपको देखिए लिखा है फैक्टर अफेक्टिंग वेदर, यानी वो फैक्टर्स जो वेदर को बदलने में मदद करते हैं। तो temperature, air pressure, wind and moisturiser, moisture, तो ये दो जो है हम नेक्स्ट worksheet पे पढ़ेंगे। फिलहाल हम टेम्परेचर और एयर प्रेशर को जानते हैं। तो देखिए टेम्परेचर का मतलब ये होता है कि जो चीज़ सर्दी या गर्मी होती है ना उसको टेम्परेचर कहते हैं। गर्म बढ़ना, सर्दी होना या गर्मी होना, ये टेम्परेचर होता है। और थर्मोमीटर से टेम्परेचर को नापा जाता है और इसकी जो डिग्री होती है वो सेल्सियस होती है, ठीक। मैं इसको शॉर्ट में एक्सप्लेन कर रही हूँ ताकि आप लोगों को समझ में भी आ जाए और बहुत लंबा ना पढ़ना पड़े, क्योंकि worksheet बहुत लंबी होने वाली है, है ना। तो आप लोग इसे समझ लेंगे जल्दी जल्दी। अब यहाँ देखिए क्या लिखा है, temperature of atmosphere change not only between day और night but all from season to season, यानी ज़रूरी नहीं है कि टेम्परेचर जो है वो सिर्फ दिन और रात का बदले। क्यों? क्योंकि दिन में गर्मी होती है और रात में सर्दी होती है, बल्कि ये मौसम के हिसाब से भी बदलता है। जैसे गर्मियों में दिन ज़्यादा गर्म होते हैं सर्दियों के मुकाबले, ठीक है। इसी तरह से ये आप बता सकते हैं कि इन सब चीज़ों का an important factor influence the distribution of temperature and insulated, यानी कि इंसुलेशन भी जो है बहुत बड़ा एक रोल अदा करता है चेंज होने का। Insolation is coming solar energy, यानी कि ये एक रेज होती है इंसुलेशन आपकी जो सूरज की आती है और ओजोन लेयर के अंदर तो ले लेती है लेकिन बाहर नहीं जाने देती। ये अच्छी रेज होती है, यही हमारे पृथ्वी के अंदर गर्मी को बना के रखती है। फिर इसके बाद बोलते हैं कि भूमध्य रेखा यानी कि जो आपका इक्विलेटर है, ठीक है, इक्विलेटर से जैसे ही आप पोल्स की तरफ जाते हैं वैसे वैसे तापमान कम होने लगता है। क्यों ऐसा होता है? देखिए ये सूरज है, ये आपकी पृथ्वी है, पृथ्वी को कल्पित रेखा से दो हिस्सों में बांटा गया है। ये आपकी इक्विलेटर जीरो डिग्री पे कहलाती है और इसी के सामने आपका सूरज होता है। सूरज अपनी यहाँ सीधी किरणें तेज भेजता है, जबकि आपकी ऊपर और नीचे यानी पोल्स पे जाते जाते ये किरणें हल्की हो जाती है। आप एग्जाम्पल देख सकते हैं, आप टॉर्च ले उसे दीवार पे मारे तो वहाँ पे आप देखेंगे जहाँ सेंटर पे टॉर्च पड़ेगी वो तो बहुत डार्क होगा, जबकि उसके इर्द गिर्द का एरिया जो है वो हल्का कवर होगा, है ना। तो वही चीज़ यहाँ पे इन्होंने बताई है। तो इस तरह से ये आप लोग कर सकते हैं, इसमें कोई ख़ास बात नहीं है। अब आते हैं हम एयर प्रेशर पे। तो एयर प्रेशर क्या है? तो एयर प्रेशर को हम लोग बारोमीटर से नापते हैं, तो आप इस तरह से इसे लिख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ आपको दिया गया है कि एयर प्रेशर जो है वो हवा में कितना प्रेशर है उसको डिफाइन करता है। ठीक इसी तरह से यहाँ आपको बता रहे हैं कि जो आपके गर्म इलाके होते हैं यानी जो गर्म हवा होती है वो हल्की होती है, इसीलिए वो हमेशा ऊपर उठती है। हम्म, तो वहाँ पे प्रेशर जो है कम होता है। लेकिन जो एरिया ठंडे होते हैं वहाँ की हवा ठंडी होती है, जिस वजह से वो भारी हो जाती है, उसमें पानी की आर्द्रता की मात्रा बढ़ जाती है, है ना। इस वजह से वो हमेशा नीचे रहती है और वो एरिया ठंडे हो जाते हैं और वहाँ पे एयर प्रेशर जो है वो बहुत ज़्यादा भारी हो जाता है, हाई प्रेशर हो जाता है। ठीक, तो इस तरह से ही आपकी worksheet कंप्लीट होती है। अब यहाँ आपको एक्टिविटी दी गई है कि आप अगले एक हफ्ते का पूरा टेम्परेचर को नोट रखे करके रखेंगे कि आज से आने वाली नेक्स्ट वीक तक कि आपकी क्या टेम्परेचर है, आज क्या था, कल क्या था, बढ़ा घटा क्या रहा, वो आपको पूरा लिख रहा है। तो ये काम आप खुद करेंगे। चलिए आप क्वेश्चन आंसर्स को पढ़ते हैं। का यहाँ पहला क्वेश्चन दिया गया है कि why does amount of insolation decrease of equator toward poles, यानी कि अगर हम जो आपका इक्विलेटर है, देखिए क्या है, ये आपकी पृथ्वी है, पृथ्वी को बीच से दो हिस्सों में एक रेखा के द्वारा बांटा गया है जो कल्पित रेखा रियल में नहीं है, वो सिर्फ हमने साइंटिस्ट ने बनाई है। ठीक है, इसे आप लोगों इसे क्या कहते हैं, इक्विलेटर कहते हैं। ठीक है, इक्विलेटर पे क्या होता है, सूरज है, सूरज अपने सीधी किरणें इक्विलेटर पर डालता है, लेकिन यहाँ पे किरणें क्या होती है, जोर ताकतवर ज़्यादा होती है। जैसे ही वो ऊपर पोल्स पे पहुँचती है या नीचे पोल्स पे पहुँचती है तो ये हल्की होती चली जाती है, इनमें जो गर्मी है, इनमें जो गर्मी की तेज़ी है वो कम होती जाती है, इसीलिए पोल्स के ऊपर बर्फ़ जमी रहती है हर वक्त। ठीक है, तो अब ये पूछते हैं कि ऐसा क्यों होता है, तो चलिए इसका आंसर देखते हैं कि क्यों होता है ऐसा। अब देखिए आप इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे, the amount of insolation decrease from the equator toward the poles, therefore ऐसा इसलिए होता है क्योंकि टेम्परेचर जो है वो डिक्रीज होने लगता है। ठीक है, तो इस तरह से आप इसको कर सकते हैं आसानी से। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अब यहाँ आपका देखिए दूसरा क्वेश्चन लिखा है, why does temperature in city is much higher than that of village, यानी कि गांव से ज़्यादा क्यों होता है टेम्परेचर शहर में। ठीक है, तो चलिए इसका आंसर देखते हैं।
तो आप इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे कि ऐसा इसलिए होता है क्योंकि गाँव में लोग कम हैं, वहाँ पे पॉल्यूशन कम है, ठीक है, जबकि शहर में लोग ज़्यादा हैं, पॉल्यूशन ज़्यादा है, जो फ्यूल्स हैं वो सब जल रहे हैं, व्हीकल चल रही हैं, फैक्ट्रीज है, बहुत सारी एक्टिविटीज़ है जिसकी वजह से आपके गांव का टेम्परेचर अच्छा रहता है जबकि शहर में टेम्परेचर ज़्यादा रहता है। तो आप इस तरह से कर सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अब आपका यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन लिखा है what kind of air pressure is found in cold area, यानी ठंडे एरियो में किस प्रकार का वायुदाब पाया जाता है, एयर प्रेशर पाया जाता है। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो आप इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे कि ऐसे एरियो में जहाँ पे तापमान कम होता है, यानी कि ठंडे इलाके है ना, तो वहाँ पे हवा ठंडी होती है, जो हवा ठंडी होती है वो भारी होती है, इसीलिए वो हमेशा नीचे बैठी रहती है और इसी वजह से आपको वहाँ पे हाई प्रेशर पाया जाता है। ठीक, पहाड़ी इलाकों में कैसा प्रेशर होता है एयर का, हाई। ठीक, तो आप इस तरह से इसे लिख सकते हैं। चलिए तो आज की आज की worksheet को ये खत्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतने। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे Channel को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ हमारे Channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.